हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की। आज उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री डॉक्टर सतीश चंद्र द्विवेदी जी थे जी न्यूज के चैनल पर और उत्तर प्रदेश की बात अयोध्या से नाम के एक प्रोग्राम में वो बैठे थे और पत्रकार के बहुत सारे सवालों का उन्होंने जवाब भी दिया। चक्षु पब्लिकेशन लेकर आ गया है सुपर टेट 2022 के लिए बेस्ट बुक। प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए दोस्तों ये किताब आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। सभी विषय यहाँ पर कवर हैं प्राथमिक शिक्षक भर्ती के। साथ ही साथ अड़सठ हज़ार पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार पेपर का यहाँ पर सोल्यूशन भी है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस चार्ट में दोस्तों आप समझ पाएंगे क्लियरली कि किस विषय से कितने नंबर का सवाल शिक्षक भर्ती की परीक्षा में पूछा जाता है। तो यदि आप प्राथमिक शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं उत्तर प्रदेश में तो ये किताब आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। तो सुपर टेट के लिए गाइड बुक तो चक्षु पब्लिकेशन की आती ही आती है, इनका प्रैक्टिस सेट भी आता है जो आपकी परीक्षा में काफ़ी मदद करेगा। इन किताबों को खरीदने का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है और यदि आपको ऑफलाइन लेना है मार्केट से तो वहाँ पर भी ये इजीली अवेलेबल हो जाएगा। सवाल पूछा गया प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में भी, उनहत्तर हज़ार के बाईस हज़ार सीटों को जोड़े जाने के बारे में भी, आरक्षण संबंधी जो विवाद है उनहत्तर हज़ार में इसके बारे में भी, साथ ही साथ यहाँ पर बहुत सारे और भी सवाल पूछे गए। हमारा मेन मुद्दा होगा नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का ही। ये है पत्रकार साहब जिन्होंने सवाल पूछा कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती सरकार क्या कर रही है और क्या आने वाले समय में भर्ती देखने को मिलेगी। साथ ही साथ उनहत्तर हज़ार के आरक्षण और बाईस हज़ार सीटों को जोड़े जाने के मुद्दे को भी उठाया गया। मंत्री जी ने कहा कि बाईस हज़ार जो सीटें हैं अड़सठ हज़ार पाँच सौ की, वो उनहत्तर हज़ार में नहीं जोड़ी जा सकती हैं। ये दोनों भर्तियां अलग अलग थी। अड़सठ हज़ार पाँच सौ का एग्जाम पैटर्न अलग था, उनहत्तर हज़ार का अलग है। दूसरी भर्ती की जो सीटें हैं वो अगली भर्ती में नहीं जोड़ा जा सकता है, तो इसको लेकर इन्होंने स्पष्ट किया। साथ ही साथ आरक्षण मुद्दे पर उन्होंने कहा कि सभी नियमों को सही तरीके से लागू किया गया है। दो तरह का आरक्षण होता है, ऊर्ध्वाधर और क्षैतिज। सभी नियमों का पालन किया गया है और यदि यहाँ पर कोई गड़बड़ी हुई है तो उसको भी हम सुनने को तैयार हैं। कहीं जोड़ घटाने में गलती हुई होगी तो उसमें सुधार किया जाएगा। फिलहाल इन्होंने कहा कि सब कुछ सही तरीके से कर दिया गया है। सवाल जब पूछा गया नई शिक्षक भर्ती के बारे में तो सतीश चंद्र द्विवेदी जी ने कहा कि हमने प्राथमिक में अड़सठ हज़ार पाँच सौ किया, उनहत्तर हज़ार किया, एक लाख से अधिक पदों पर हमने भर्ती कर ली और ज़रूरत पड़ेगी तो और भी भर्तियां होंगी। इन्होंने कहा कि बीएड बीटीसी जो भी छात्र हैं सब लोग अपनी परीक्षाओं की तैयारी करें। मुख्यमंत्री जी ने समिति बना दी है, समिति के रिपोर्ट का इंतज़ार है, समिति की रिपोर्ट आ जाएगी। यदि प्राथमिक में पद रिक्त होंगे तो भर्ती जरूर होगी। यहाँ पर साफ-साफ इनके कहने का मतलब यही था कि अभी हाल फिलहाल में भर्ती नहीं आ रही है। यूपी टेट के बाद कोई भी भर्ती देने की प्लानिंग सरकार की नहीं है। समिति की रिपोर्ट का ही इंतज़ार किया जा रहा है और उस रिपोर्ट में जो भी होगा उसी के आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। तो रिपोर्ट का ही अता पता नहीं है, रिपोर्ट में काफ़ी डिले हो रहा है, यानी कि सरकार अभी भर्ती देने के मूड में नहीं है। इसके अलावा मंत्री जी ने बहुत बड़े-बड़े अपनी उपलब्धियों को गिनाया कि हमने आईटीआई कॉलेज खोले, पॉलिटेक्निक कॉलेज खोले, इंटर कॉलेज खोले, यूपी बोर्ड में जो नकल होते थे उसको बंद करवा दिया गया, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ बनाई गई और शिक्षक भर्ती सिर्फ बेसिक में ही नहीं बल्कि तमाम विभागों में भर्तियां की गई। लेकिन जो बड़ा मुद्दा था प्राथमिक शिक्षक भर्ती का, उससे मंत्री जी बचते हुए नजर आए और हमेशा से जो इनका बयान आता रहा है वही बयान एक बार फिर से इन्होंने दे दिया। यूपी टेट पेपर लीक मामले में भी जब सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि पहले की जो सरकारें थी वो लीपा पोती करती थी, हमारी सरकार ने साहसिक कदम उठाया, परीक्षा को निरस्त कर दिया, जल्द ही दोबारा परीक्षा कराया जाएगा। तो जहां यूपी टेट के बाद नई शिक्षक भर्ती का इंतजार हो रहा था, यूपी टेट ही डिले हो गया और नई शिक्षक भर्ती को लेकर भी सरकार के द्वारा कुछ भी नहीं कहा जा रहा है। इसी वजह से दोस्तों एक विशाल धरना प्रदर्शन होने जा रहा है सात दिसंबर दो हज़ार इक्कीस सुबह दस बजे एस सी ई आर टी लखनऊ पर। यदि आप चाहते हैं प्राथमिक में भर्ती जल्द से जल्द निकले तो आप इस धरने में जरूर शामिल होइएगा। ये थी आज की कुछ महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.